हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब लोग? TAROT expert666 पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम जो रीडिंग करेंगे गाइस वो candle wax reading होगी और आज मैं देखने की कोशिश करूंगी कि आपके पार्टनर आपके लिए कभी कोई स्टैंड लेंगे या नहीं लेंगे, ठीक है। रीडिंग में जाने से पहले बता दूं कि अगर आपको पर्सनल रीडिंग चाहिए तो बिल्कुल आप मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स को चेक कर सकते हैं, वहाँ जाके आपको एक नंबर मिलेगा, मैसेज कीजिए, सारी जानकारी मिल जाएगी, ठीक है। बहुत ही अफोर्डेबल चार्जेस हैं और ये अफोर्डेबल चार्जेस थोड़े से इंक्रीज़ होने वाले हैं जनवरी से, ठीक है। तो थोड़ा सा अवेयर रहिए आप, ठीक है। अगर पर्सनल रीडिंग चाहिए तो बिल्कुल आप कांटेक्ट कर सकते हैं अभी, ठीक है। अम, इंडिया से बाहर भी हैं तो थोड़ा सा मनी ट्रांजेक्शन का कभी-कभी प्रॉब्लम आता है, लेकिन हर वक्त नहीं, ठीक है। और आप बहुत ही अफोर्डेबल चार्जेस पे वहाँ पे भी रीडिंग करा सकते हैं। और, अ, यस, मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कीजिए, ठीक है। वहाँ पे रील्स जो हैं आपकी बहुत मदद करेंगी आपके रिलेशनशिप में जानने पहचानने के लिए आपको, ठीक है। आ, डेली मैं वहाँ पे कोई ना कोई रील्स डालती हूँ तो आपको हेल्पफुल रहेगी। इसके अलावा शॉर्ट्स और, अ, स्टोरीज़ मेरी देख सकते हैं आप डेली के लिए, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की रीडिंग। आज मैंने टॉपिक जो लिया है वो बहुत ही सिंपल है। क्या आपके पार्टनर कभी कोई स्टैंड लेंगे? अगर आप वेट करें उनके स्टैंड लेने का, कोई एक्शन नहीं होता उनका आपके लिए, तो ये चीज़ें आपको बहुत दुखदाई होती है, ठीक है। मैं यहाँ पे आज आपको यही बताने वाली हूँ। अगेन ये इंट्यूटिव रीडिंग है, जितना आपसे मैच करे उतना ही लीजिएगा, लेकिन आज मैं आपको यही बताने वाली हूँ कि आपके पार्टनर कभी आपके लिए कोई स्टैंड लेंगे या नहीं लेंगे, ठीक है। आ, मेरी रीडिंग्स में जो कभी वाला जो वर्ड है उसका मतलब यही है कि कुछ वीक्स में, महीने भर आप देख लीजिए, ठीक है। महीने भर में वो कोई आपके लिए स्टैंड लेंगे या नहीं लेंगे, ठीक है। और भविष्य के लिए भी देख सकते हैं, इट्स, uh, डिफरेंट होगा सबके लिए, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले अपने इष्ट देव को याद कीजिए, जो भी आपके इष्ट देव हैं, गुरु हैं, जिनको भी याद कीजिए। उसके बाद अपने पार्टनर का ध्यान कीजिए, ठीक है। ऑल राइट गाइज, देखते हैं आपकी रीडिंग में क्या आता है। हम्म। देखिए, आज सबसे पहले मुझे एक्वेरियस साइन की एनर्जी आ रही है, ठीक है। आपके जो पार्टनर है या आपका साइन एक्वेरियस हो सकता है, ठीक है। टॉरस यहाँ पे है और सजिटेरियस, लियो, वर्गो यहाँ पे है, ठीक है। इसके अलावा मुझे पाइसिस यहाँ पे दिखाई दिया, ठीक है। लियो मैंने ऑलरेडी बता दिया आपको। ये एरीज, सॉरी एरीज भी है, ठीक है। तो मुझे ये साइन जो है बहुत ही प्रोमिनेंट लग रहे हैं आज, ठीक है। और सबसे पहले एनर्जी जान लेते हैं आपके पार्टनर की, ठीक है। तो मुझे यहाँ पे ऐसा लग रहा है कि इंसान जो है आ, आपकी सिचुएशन में यस ये जो है आपसे रीस्टार्ट करना चाहते हैं। सिचुएशन कुछ भी हो सकती है, सबके लिए डिफ़र करेगा, लेकिन मोस्ट ऑफ द टाइम या मोस्ट वो मोस्ट ऑफ द पीपल के लिए यहाँ पे ये लग रहा है कि यहाँ पे कोई ना कोई प्रॉब्लम आप दोनों के बीच में है। ये इंसान जो है आपको ऐसा लगता है कि इंसान आपसे सच नहीं कह रहा, ठीक है। आप स्टैंड लेने की बात सोचते हैं पर कहीं ना कहीं आपको दिलासे दिए जा रहे हैं, आपको ये लग रहा है, ठीक है। और कहीं ना कहीं आपके पार्टनर आपसे रीस्टार्ट करना चाहते हैं। कोई ना कोई ऐसी बात है जो आपको मतलब जैसे कहते हैं ना कि अविश्वास वाली बात आपके इर्द गिर्द चल रही है, यानी कि आप ट्रस्ट नहीं कर पा रहे इस इंसान पे, ठीक है। यहाँ पे मुझे ये भी लगता है कि आप इंडिपेंडेंट और बहुत अच्छे इंसान हैं, आपको कोई भी मतलब जैसे कहते हैं ना कि आपको किसी और की ज़रूरत नहीं है, लेकिन होता है ना कि अब हम जब किसी एक रिलेशनशिप में होते हैं तो हमें ज़रूरत तो होती है, किसी न किसी की ज़रूरत तो होती है, ठीक है। तो मुझे आप में आपके जो पार्टनर हैं आपको बहुत ज़्यादा मतलब जैसे कहते हैं ना कि इम्पोर्टेंस ज़रूर देते हैं। स्टार्टिंग में बहुत अच्छा सब कुछ था मुझे लग रहा है, लेकिन धीरे धीरे ये जो इम्पोर्टेंस है आपको लगा है कि कम करने लगे हैं, ठीक है। आप मतलब करते हैं मैसेज तो भी ठीक है, नहीं करते हैं तो भी ठीक है, ऐसा वाला माहौल मुझे यहाँ पे लग रहा है, ठीक है। मतलब आपकी किसी ने परवाह छोड़ दिया है, फॉर ग्रांटेड लेना शुरू कर दिया है, ऐसा मुझे यहाँ पे दिखाई दे रहा है बहुत से लोगों के लिए। लेकिन यहाँ पे देखिए मुझे ये भी दिखाई दे रहा है कि एक बहुत सारे क्वेश्चंस का आंसर जो है आप देखना चाहते हो, आप पूछना चाहते हो उनसे कि क्या बात है, ठीक है, क्या बात है जो कि रिलेशनशिप में आप स्टक हैं और ये भी जो चीज़ें पहले थी उसी तरह से नहीं हो रही हैं, ठीक है। ये मुझे एनर्जी दिखाई दे रही है। इसके अलावा ये इंसान जो है <clears throat> डेफिनेटली आपसे एक मतलब जैसे कहते हैं ना कि एक बहुत अच्छी एनर्जी में, देखिए बैंड बाजा बज गया <laughs> ढोल बज रहा है एक्चुअली, ठीक है। फ़ंक्शन है यार थोड़ा सा पड़ोस में तो बजेगा ही, इसका मैं कुछ नहीं कर सकती। यहाँ पे देखिए मुझे ऐसा लग रहा है कि इंसान जो है लिटरली कोई जीत हासिल करना चाहता है आपके साथ, ठीक है। जैसे कोई बहुत अच्छी एनर्जी में ये विक्टोरियस होना चाहते हैं आपके रिलेशनशिप में। इनकी एनर्जी ये भी है कि आपसे एक मतलब एक रीस्टार्ट, एक फ्रेश स्टार्ट करें, ठीक है। यहाँ पे जो भी पहले वाली बातें थी वो ये भी डेफिनेटली यही सोचते हैं कि वो बातें पहले स्टार्ट हो, यानी कि स्टार्टिंग में आपका रिलेशनशिप वो बहुत ही अलार्मिंग था, आप दोनों के लिए बहुत ज़्यादा एक्टिव था और डेफिनेटली आप इसमें बहुत ज़्यादा इनपुट करना चाहते थे, ठीक है। लेकिन फ़िलहाल थोड़ा सा स्टक महसूस कर रहे हैं, ठीक है। एनर्जीज़ दोनों की मतलब जिस तरह की पहले थी उस तरह की नहीं है, ठीक है। इवन आप बात हो रही है ये मैं यहाँ पे देख पा रही हूँ, लेकिन बहुत से लोग यहाँ पे जैसे कहते हैं ना कि अपना दिल संभाल के बैठे हुए हैं कि कब कब मतलब कुछ वेटिंग पीरियड भी मुझे यहाँ पे दिखाई दे रहा है, ठीक है। कुछ वेट कर रहे हैं आप किसी चीज़ का, ठीक है। आ, आपके पार्टनर आपसे कुछ कटे कटे से रहते हैं, दूर दूर जा रहे हैं, ये वाली सिचुएशन मुझे यहाँ पे दिख रही है, ठीक है। लेकिन लिटरली अगर मैं कहूँ यहाँ पे तो ये दिखाई दे रहा है कि आपके पार्टनर किसी और समस्याओं में उलझे हुए हैं, ठीक है।
अपनी पर्सनल प्रॉब्लम्स, अपने करियर साइड से प्रॉब्लम, इनमें फंसे हुए हैं, ठीक है। मैं यहाँ पे आपके लिए बहुत अच्छी ऊर्जा देख पा रही हूँ। इनके मन में आपके लिए बहुत सारी एनर्जी ऐसी है जो कि बिल्कुल राइट पाथ है, यानी कि ये जो इंसान है आपके साथ चलना चाहते हैं, लेकिन अपने आप को बहुत सारी प्रॉब्लम से बाहर लाना चाहते हैं। एक्चुअली ये जो इंसान है बहुत सारी प्रॉब्लम या बहुत झमेलों में फंसा हुआ है, जिसके कारण ये बहुत ज़्यादा स्टक महसूस कर रहे हैं अपने आप को, ठीक है। लेकिन हीलिंग प्रोसेस जारी है, यानी कि आपको ये बता नहीं रहे, लेकिन बहुत सारी चीज़ों का इन्होंने सॉल्यूशन ढूंढ लिया है, ठीक है। ये अपने आप को मेंटली और फिज़िकली और इमोशनली अपने आप को प्रिपेयर कर रहे हैं कि कोई चीज़ अगर लाइफ में अधूरी है तो उसको कंप्लीट करके फिर आपके पास आएंगे, ठीक है। मुझे ऐसा भी लग रहा है कि इंसान इसलिए भी स्टक है क्योंकि इनके इर्द गिर्द कोई भी ऐसा इंसान है जो कि इन पे वॉच करता है, जासूसी इन पे चल रही है। हो सकता है कि आपका रिलेशनशिप किसी को किसी को मतलब पसंद नहीं है, या फिर कोई ऐसा इंसान है जिसके बारे में शायद आप जानते हैं, नहीं जानते हैं, लेकिन इनके इनके इर्द गिर्द कोई ऐसा इंसान है जो कि इनके मोबाइल को चेक करता है, आपके लिए कोई मैसेज है तो उसको चेक करता है। बहुत सारी मतलब रेस्ट्रिक्शंस इनके आसपास दिखाई दे रही है, ठीक है। ये बहुत पेशेंसली चलना चाहते हैं और कोई रास्ता नया बदलना चाहते हैं। मुझे यहाँ पे लग रहा है कि इनकी कुछ ऐसी प्लानिंग है, ये एनर्जीज़ क्या हैं आपके साथ एक रीस्टार्ट मैं यहाँ पे देख पा रही हूँ इनके इनके जो एनर्जीज़ है उनमें, लेकिन ये कोई ना कोई प्लानिंग से मतलब एक रास्ता बदल लेना चाहते हैं। जिस रास्ते आप चल रहे थे उसका जो रास्ता, रास्ते का जो जैसे कहते हैं ना कि जैसे दो राहें हैं, दोनों ही एक उस पर पहुँचती है, लेकिन हम जिस रास्ते पे जा रहे थे उस पर ट्रैफिक जाम हो गया, अब हमने दूसरा रास्ता चेंज कर लिया है। इस तरह की एनर्जी मुझे आपके पार्टनर की दिखा रही है। यहाँ पे देखिए लिटरली टेम्पल साइन मुझे यहाँ पे दिखा है जो कि बहुत ही बहुत अच्छा है। या आप कहें तो शायद मस्जिद का साइन भी हो सकता है, लेकिन कुछ भी, ठीक है। किसी टेम्पल साइन, इसका मतलब ये नहीं कि मैं किसी एक धर्म के लिए बोल रही हूँ। मैंने मस्जिद मस्जिद या गुरुद्वारे का भी वो डोम शेप जो होता है वो बहुत सारे मंदिर, मस्जिद और गुरुद्वारे में होता है, तो वही शेप मुझे यहाँ पे दिखाई दिया है। और डेफिनेटली ये आपके लिए डेफिनेटली या तो कोई ऐसा साइन है जो कि बहुत पवित्र पवित्र साइन है, ठीक है। तो यहाँ पे आपके लिए प्रॉस्पेरिटी मैं देख पा रही हूँ आगे के दिनों में, ठीक है। यहाँ पे आज आपके लिए रेड कलर या फिर जैसे कहते हैं ना गे गेरुआ कलर, नहीं सॉरी गेरुआ नहीं बोलेंगे उसको, सिंदूरिया कलर बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए आज, ठीक है। आ, थोड़ा सा लाल सा होता है वो सिंदूरिया कलर, I don't know किस तरह का, हाँ आप समझ गए होंगे। <laughs> तो वो चीज़ मुझे यहाँ पे दिखाई दे रही है। लिटरली इनके कार्ड्स में मुझे ऐसा लग रहा है कि कोई इनका वाकई में इनकी जासूसी कर रहा है, ठीक है। और इस बात के लिए ये आपके जो पार्टनर हैं वो भी अवेयर हैं, ये जानते हैं कि कोई ना कोई हम पे वॉच कर रहा है, आपके और इनके रिलेशनशिप को देख रहा है कि आप क्या कर रहे हो, या तो आपके बारे में या आपके रिलेशनशिप के बारे में ऑलरेडी कोई जानता है, ठीक है। और आपका आपको कोई जैसे कहते हैं ना किसी को प्रूव नहीं करना, लेकिन उस बात से आप बचते हैं जहाँ पे आप अपने पार्टनर को प्रोटेक्ट करना चाहते हैं, ठीक है। ये मुझे आपके पार्टनर की एनर्जी दिख रही है, ठीक है। चलिए करंट फीलिंग्स में बताती हूँ आपको, ठीक है। यहाँ पे मुझे दिख रहा है कि ये आपको कोई ना कोई गिफ्ट देना चाहते हैं। मुझे सबसे बड़ी बात मुझे यहाँ पे ये लगी है, ठीक है। यहाँ पे देखिए ये बहुत होपफुल हैं, आप आपसे रिकनसाइल होना चाहते हैं, ये मैं पहले भी बता चुकी हूँ। और दोबारा ऐसा ही लग रहा है कि करंट फीलिंग्स इनकी यही है कि ये आपसे दोबारा रिबर्थ करना चाहते हैं। इनको बहुत ज़्यादा ऐसा लग रहा है कि कहीं आप इनकी लाइफ से चले ना जाओ, ठीक है। ये जो इंसान है क्या आपके लिए स्टैंड लेगा, तो इनके करंट फीलिंग्स में ये कोई राह देख रहे हैं, किसी चीज़ का इंतज़ार कर रहे हैं, ठीक है। ये आपसे नई शुरुआत करेंगे और एक बहुत ही बहुत जैसे कहते हैं ना कि मन से जो शुरुआत होती है वो शुरुआत करना चाहते हैं, क्योंकि ये शुरुआत जो है आपको कमिटमेंट तक ले जाएगी, इनको ये फील होता है, ठीक है। करंट एनर्जीज़ में मैं ये देख पा रही हूँ कि पास्ट में इन्होंने बहुत सारी गलतियाँ की है। आप सबके लिए डिफ़र होगा क्या गलतियाँ हैं, आप खुद देखिएगा। इन्होंने जैसे कहते हैं ना कि हम बहुत इमेच्योरिटी वाला बिहेव किया, लेकिन उसके लिए वाकई में ये पछता रहे हैं और डेफिनेटली अभी अपनी गलतियों को सुधार के कोई action लेना चाहते हैं और इनको रिकनसाइल होना है, ठीक है। करंट एनर्जीज़ में मुझे बार बार ये दिखाई दे रहा है कि इंसान जो है आपसे रिकनसाइल होना चाहता है, आपको कोई गिफ्ट देके आपको वापस स्टार्ट करना चाहता है। मुझे कुछ कुछ के लिए नो कॉन्टैक्ट भी लग रहा है, कुछ मनमुटाव के कारण या घर वालों के कारण आप लोगों में ऐसी सिचुएशन हो सकती है, ठीक है। आप देखिए इनके इरादे क्या हैं, ठीक है। इनके इरादों से हम भांप लेंगे कि इनके वाकई में क्या आपके लिए कोई स्टैंड लेंगे। तो इनके इरादों में सबसे पहले फैमिली इश्यूज़ मुझे यहाँ पे दिखाई दिए, ठीक है। फैमिली इश्यूज़ इनके चारों तरफ है। इनके इरादे वाकई में आपको अपने घर वासों घर वालों से मिलाना, आप आपके साथ शादी करना, आपके साथ कोई कमिटेड रिलेशनशिप में रहना है, लेकिन फैमिली इश्यूज़ यानी कि फैमिली आपके लिए नहीं मान रही, ठीक है। कास्ट इश्यूज़ मुझे बहुत से लोगों के लग रहे हैं, लेकिन और कोई भी इशू हो सकता है, ठीक है। यहाँ पे ये इनिशिएट कर चुके हैं, आपके लिए बारे में बता चुके हैं, लेकिन कोई रेस्पॉन्स नहीं मिल रहा। ये बहुत ही मतलब जैसे कहते हैं ना कि बार बार एक बात को कह के थक चुके हैं, लेकिन अब इन्होंने क्या है कि action लेना अपने खुद की तरफ से समझ लिया। कुछ प्लानिंग इनके दिमाग में चल रही है और ये सब कुछ प्लानिंग बिल्कुल सीक्रेट रखना चाहते हैं, क्योंकि ये अपने दिल की बात दिल में ही रखना चाहते हैं। इनको लगता है कि इनकी फीलिंग्स की कोई कदर नहीं करता, ठीक है। यानी कि जो इनकी बात है जो ये रख रहे हैं अपने घर वालों के सामने या किसी किसी भी मैटर को लेकर इनकी बात अगर किसी के सामने रखेंगे तो वो कोई समझेगा नहीं, ठीक है। मुझे यहाँ अपनी बातों को छुपाते हुए और अपने दिल ही दिल में बहुत सारी प्लानिंग करते हुए नज़र आ रहे हैं, ठीक है। क्योंकि इनको अब आपके रिलेशनशिप पे वर्कआउट करना है और मैं यहाँ पे ये भी देख पा रही हूँ कि कोई ना कोई रास्ता ऐसा खोज रहे हैं जिससे कि आपको एक ऑफ़र दिया जाए, ठीक है। फ़िलहाल के लिए आपको एक कमिटमेंट की सोच रहे हैं, लेकिन फ़िलहाल के लिए आपसे नई शुरुआत करना चाहते हैं। बहुत ही रोमांटिक आपकी डेट हो सकती है, ठीक है, क्योंकि इनके इरादे ऐसे ही हैं कि आपसे एक बार मिला जाए, ठीक है। ये हिम्मत और ताकत जुटा रहे हैं जो अपना सच कुछ बता पाएँ, यानी कि इनके घर वाले आपके लिए रेडी नहीं है, यही सच ये आपको बताना चाहते हैं। मुझे बहुत से लोगों के लिए यही सिचुएशन लग रही है, लेकिन घर वाले प्रॉब्लम नहीं है तो ये अपने करियर साइड से कोई ना कोई नई शुरुआत के लिए आपको बताना चाहते हैं, ऐसा मुझे यहाँ पे लग रहा है। और देखिए अब क्या ये आपके लिए कोई स्टैंड लेंगे, तो मैं यहाँ पे सबसे पहले देख पा रही हूँ कि यस आपके लिए कोई स्टैंड लेने की सोच रहा है, क्योंकि इनके इरादों में हमने देखा कि यस ये सब कुछ छुपाना चाहते हैं, क्योंकि इन्होंने कई बार ट्राई कर लिया अपने घर वालों को कह के, वो नहीं मानते, तो अपनी तरफ से कुछ करना चाहते हैं आपके लिए, ठीक है। बहुत से लोगों का अगर करियर स्टेबल नहीं है तो वो करियर साइड से बहुत ज़्यादा हार्डवर्क करते हुए नज़र आ रहे हैं। मुझे ऐसा लग रहा है कि ये अपनी लाइफ में आपको लाने के लिए बहुत बहुत मेहनत कर रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे देखिए इनके इरादे आपसे एक न्यू स्टेबल स्टेबल कमिटमेंट या कोई न्यू स्टार्ट चाहिए इनको आपसे, इनके इरादे मुझे ये लग रहे हैं। और ये क्या आपके लिए स्टैंड लेंगे, तो सबसे बड़ी बात ये कि स्टैंड लेंगे और आपको अपने जीवन में रखना चाहते हैं, ठीक है। ये जैसे वो वाली स्टेबिलिटी वाली मतलब वो है, ये सब चीज़ों को कंट्रोल करना चाहते हैं, जो जो चीज़ें आपके अपोज में जा रही हैं, यानी कि घर वाले नहीं मान रहे तो उनको भी मनाना चाहते हैं। और यहाँ पे देखिए आपसे कम्युनिकेशन इनका बहुत जल्द होने वाला है, ठीक है। अगर लेस कांटेक्ट है या नो कांटेक्ट है तो यस ये जो है इरादों में मुझे ये भी दिखाई दे रहा है कि यस ये इंसान जो है आपसे बहुत सारी बातें करना चाहते हैं। जो इश्यूज़ इनके आसपास चल रहे हैं, कर्मास चल रहे हैं, आप दोनों को बहुत सारे फैमिली मेम्बर्स इन्वॉल्व हैं मुझे यहाँ पे दिख रहे हैं। मुझे लिटरली किसी की फैमिली बहुत बिग लग रही है, ठीक है। <laughs> ऐसा लग रहा है कि आप जो है सबको समझाते समझाते मतलब पागल से हो गए हैं और आपको आपके पार्टनर को लग रहा है कि यस अब बहुत हो गया, बस अब मैं अपनी तरफ से मैं कुछ एफर्ट्स डालूँगा, ठीक है। यानी कि आपको खोने का डर इनके मन में है और घर वाले समझ नहीं रहे, तो ऐसे में ये डेफिनेटली चीज़ों को कंट्रोल करेंगे और आपसे बात करेंगे। मुझे ऐसा भी लग रहा है अपने कन्फ्यूजन का क्या निवारण हो सकता है ये आप दोनों ही मिलके करेंगे, ठीक है। ये इंसान तो इस बारे में सोच ही रहे हैं, लेकिन ये जो है आपको खोना नहीं चाहते, इसलिए आपकी राय को ये बहुत इंपॉर्टेंट दे रहे हैं, ठीक, इंपॉर्टेंस देंगे। यहाँ पे एक नई बिगनिंग आपके साथ होने वाली है और एक पैशनेट स्टार्ट आपके साथ होने वाला है, ये मैं यहाँ पे बहुत बेहतरी से देख पा रही हूँ, ठीक है। आ, आपके पार्टनर जो है बहुत कुछ आपसे बहुत जो आप अभी तक नहीं बताई वो बातें भी आपको बताएंगे, ठीक है। मुझे लग रहा है कि इनका जो थ्रॉट चक्र है वो ओपन हो चुका है, ये दिल खोल के आपसे बातें करने वाले हैं, क्योंकि बात में इनके बहुत ज़्यादा अपने जो आपके बीच में और इनके बीच में जो स्ट्रगल है, किस बात की स्ट्रगल है, जो ऑब्स्टिकल है, उनके बारे में बात करते हुए नज़र आ रहे हैं, ठीक है। बहुत कहूँ तो ये इंसान जो है इन बातों से तंग आकर आपको कुछ सच बात बताना चाहता है, ठीक है। आपको अब अदर झूल में नहीं रखना चाहता है और ये सच बात यही हो सकती है कि ये अपने घर वालों के बारे में आपको क्लियर कट बताने वाले हैं, ठीक है। यहाँ पे देखिए मुझे बहुत ज़्यादा कलश की, कलश जो होता है ना हमारे, कलश वाली आकृति भी दिखाई दी, मटका जिसे बोलते हैं, ठीक है। लेकिन शुभ मुहूर्त में कलश ही काम में आता है। मुझे ऐसा लगता है लिटरली किसी की शादी की बात चल रही है और अटका मामला कैसे है, क्योंकि घर वाले नहीं मान रहे, ठीक है। कुछ बातों में सिर्फ छोटी मोटी बात है जिसके कारण आपकी जो दोनों की मैरिज है या कोई मैरिज प्रपोजल वो अटका हुआ है, ठीक है। ऐसा हो सकता है बहुत से लोगों के लिए, ठीक है। आपके लिए आज रेड कलर और जैसे मैंने कहा सिंदूरिया कलर बहुत इंपॉर्टेंट है। कुछ लोगों का जो डेट ऑफ बर्थ है वो एट नंबर हो सकता है, ठीक है? फाइव नंबर आपके लिए इम्पोर्टेंट हो सकता है और फोर नंबर, ठीक है? ये इम्पोर्टेंट हो सकते हैं आपके लिए। और देखिए मैं यहाँ पे ये भी बताना चाहती हूँ कि ये इंसान जो है अपनी पूरी प्रयास करेगा कि यस आपके साथ इनकी ज़िंदगी लिए बहुत आगे तक जाए। ये एक्चुअली फैमिली फैमिली की प्रॉब्लम है, अदरवाइज़ ये आपके आपको अभी तक कमिटमेंट दे चुके होते हैं, ठीक है? मुझे आपकी क्या क्या इच्छा है अभी, आप किस मूड में हो ये मैं बताना चाहती हूँ थोड़ा सा। देखिए मुझे लग रहा है कि आपने बहुत इस इंसान का वेट किया है, आप वेट कर करके तंग आ चुके हो। आपने कई बार इनको क्लियर कट कम्युनिकेशन करके बोला भी है, लेकिन क्या है कि कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो हमारे बस में नहीं होती। आपके पार्टनर की यही एनर्जी है कि इनके बस में अभी बहुत सारी चीज़ें नहीं हैं, ठीक है। मुझे ऐसा भी लग रहा है कि ये जो इंसान है आपके लिए कर बहुत कुछ करना चाहते हैं, लेकिन आपकी तरफ से ये है कि आप अब थक चुके हो, इनका आप वेट कर रहे हो, वेट कर रहे हो, लेकिन कहीं ना कहीं आपने आपका मन कहता है कि आप मूव ऑन कर लेना चाहिए, बहुत हो गया, ठीक है। लेकिन फिर भी आपका दिल कभी कभार इन बातों को, जैसे किसी ने कहा है ना कि वेट करो, तो उसका वेट करना आपको ज़ाया लगता है, ठीक है, ऐसा लगता है आपको, ठीक है। और आप कहीं ना कहीं बहुत मतलब रातों को सोचते रहते हैं, घंटों आप जागते रहते हैं, आपकी नींदें उड़ी हुई है क्योंकि यहाँ पे आपके पास भी प्रपोज़ल है, आपकी एज आती जा रही है, ऐसा आपके घर वाले कहते हैं, प्रेशर थोड़ा आपके ऊपर है घर वालों का, मैं यहाँ पे देख पा रही हूँ, लेकिन आप बातों को टालते रहते हैं, ठीक है। यहाँ पे मुझे बहुत से लोग बहुत ज़्यादा ओवर थिंकिंग भी कर रहे हैं, मतलब जितनी बात नहीं है उससे ज़्यादा कहीं लोग आप लोग जो है मेरे व्यूअर्स जो है ओवर थिंकिंग करते हैं। इस इस पार्टनर के बारे में आपको बहुत सारी बातें क्लियर है, लेकिन फिर भी आपका मन कहता है कि थोड़ा सा और वेट, थोड़ा सा और वेट, चीज़ें इनके साथ सही हो तो सही है, ठीक है। यहाँ पे आप मतलब अभी भी वेटिंग पीरियड में हैं, आपका दिमाग कहता है कि मूव ऑन कर जाओ, लेकिन आप क्या है अभी भी अपने दिल की सुन रहे हैं। यस, जब आपकी गट फीलिंग कहती है कि यस दिल की सुनो, तो यस सुनना ही चाहिए। चलिए अब मैं मैसेज ले लेती हूँ आपके लिए। ऑल राइट, बैठ जा भाई, ये नहीं बैठने वाली। या ओके, चलिए हम कुछ मैसेजेस लेते हैं आपके पार्टनर के लिए। वेट ए सेकेंड। इस स्थिति में बहुत से लोग फैमिली इश्यूज़ में फंसे हैं, ठीक है। आपकी जस्ट बात कुछ छोटी सी बात के लिए अटकी हुई है, ऐसा मुझे यहाँ पे फील हो रहा है। चलिए देखते हैं आपके लिए आपके पार्टनर के मैसेज। और मैंने मैसेज का पिटारा खोल लिया है और मैं इसको शफल नहीं कर सकती क्योंकि ये जंप होके इधर उधर चले जाएंगे। चलिए फर्स्ट ये वाला लेते हैं। तुमने तुम्हें अपना बनाना चाहता हूँ, ये लीजिए फर्स्ट मैसेज। <laughs> चलिए और निकालती हूँ मैं, मुझे दिखाई नहीं दे रहा पर जो भी निकलेगा। ट्रू लव, तो इनका जो लव है आपके लिए बिल्कुल ट्रू है। और लेते हैं, ये देखिए बिल्कुल ही पलट चुका है, मैं इसको पढ़ूंगी ज़रूर। मैं तुम्हें कॉल मैं तुम्हारे कॉल का इंतज़ार कर रहा हूँ। वाह गाइस, <laughs> ये जो है इंसान आपके कॉल या मैसेज का इंतज़ार कर रहे हैं। क्यों कर रहे हैं अब आप देख लीजिए। देखिए येलो आज बहुत आ रहा है, आज फिर तुम पे प्यार आया है, बे बेहद और बेमिसाल आया है। बहुत प्यारा सॉन्ग है। आज फिर तुम पे प्यार आया है। Next, I wish I could turn back the clock. तो ये पुरानी स्थिति, जैसे कि मैंने कहा कि पुरानी सिचुएशन जो आपकी थी, बहुत अच्छा था आपका रिलेशनशिप, तब की बहुत ज़्यादा याद करते हैं, ठीक है। सीक्रेट लवर, कोई आपके सीक्रेट लवर हैं। और ये मेरे पास दूसरा आया है इसके साथ, separation is the worst pain, यानी कि आपसे सेपरेट होके दुखी हैं, ठीक है। दो कार्ड एक साथ आए। I need you by my side, yes आपको आपकी ज़रूरत है इनको, ठीक है। फ्रेंडशिप लीड्स टू लव, आपकी फ्रेंडशिप जो है लव में बदलना चाहती है। तुमको भगवान से मांगना चाहता हूँ, यस। स्टार्ट स्माइलिंग, वाह आपके लिए क्या क्या मैसेज आ रहे हैं गाइस, वेरी नाइस। चलिए ऊपर से लेती हूँ मैं। हम्म गिव मी क्लियरिटी समहाउ, कैसे भी आप इनको क्लियरिटी दीजिए, ठीक है। और ये है I always forget things when you are in front of me. हमेशा ये आप जब सामने होते हैं तो कुछ बातें ऐसी है जो कि भूल ही जाते हैं, ठीक है, भुलक्कड़ है। <laughs> Sometimes your nearness takes me breath away. ओहो, कभी कभार ये जब आपके पास होते हैं तो इनको साँसें रुक जाती हैं इनकी। वाह <laughs> क्या बात है गाइस, <laughs> ऐसा तो मैंने पहले कभी नहीं देखा था। चलिए एक, एक और देखते हैं, ठीक है। Do not hide your feelings, तो अपनी जो फीलिंग्स है उसको हाइड मत कीजिए, आपसे कहा जा रहा है। और last one is yes personal problems, आपके लिए पर्सनल प्रॉब्लम्स हैं इसलिए देरी हो रहे हैं आने में, और बहुत जल्द आपको अप्रोच करेंगे। यस, ये जो मामले हैं, जो घर वालों के इश्यूज़ हैं, वो बहुत जल्द ख़त्म हो जाए, भगवान की दुआ और मेरी दुआ आपके साथ है, मैं आपके लिए प्रे ज़रूर करूँगी। तो आपको क्या करना है, मैं आपके लिए प्रे करूँगी तो यस आपको क्या करना है, लाइक देना है मेरी वीडियोस को, इतना तो बनता ही है गाइज, ओके। और साथ ही साथ बेल आइकन दबाइए, सब्सक्राइब कीजिए और मेरे चैनल चैनल को भर भर के कमेंट सेक्शन में बताइए कि क्या अच्छा लगता है, क्या अच्छा नहीं लगता आपको, ठीक है। सारी अगर आप दुआएँ भी देंगे तो अच्छी है, और नेगेटिव कहेंगे तो वो भी मैं मन पे नहीं लूँगी, ठीक है। <laughs> तो इसी के साथ नेक्स्ट वीडियो में ज़रूर मिलती हूँ गाइस, तब तक के लिए बाय बाय।